नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल मिश्रा और मैं आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल examo में। तारीख है 10 जून और आज के इंपॉर्टेंट current affairs आप सभी के सामने हाजिर हैं। उम्मीद करता हूं कि ये current affairs आपको काफी ज्यादा पसंद आएंगे और बहुत कुछ आज आप नया सीखेंगे। थोड़ा सा धैर्य बनाए रखिएगा क्योंकि आज का जो current affairs है वो मैंने थोड़ा अलग तरीके से डिजाइन कर दिया है। काफी सारी न्यूज जो है वो आपको न्यूज के न्यूज के अंदर मिलेगी, तो आपको पूरा current affairs देखना बहुत ज्यादा आवश्यक है। I think मैं लाइव हो गया हूं, मेरी आवाज जो है वो आपको सुनाई दे रही है, लेकिन ये कमबख्त एड पहले आ गया है मेरे। तो फिलहाल 10 जून के इंपॉर्टेंट current affairs आप सभी के सामने हाजिर हैं और आइए देखते हैं आज की हमारी हेडलाइंस क्या रही हैं। आज की हमारी पहली हेडलाइंस में रहा आई फैमिलिया। आई फैमिलिया एक सॉफ्टवेयर है, डेटाबेस है, जो लापता व्यक्तियों के पहचान के लिए वैश्विक डेटाबेस है, जिसे इंटरपोल ने डिजाइन करवाया है। इसके अलावा अनूप चंद्र पांडे को नियुक्त किया गया है नया चुनाव आयुक्त। इसके बारे में हमने कल भी डिस्कशन किया था। ओपन स्काई संधि से आखिरकार रूस बाहर आ ही गया है। इस संधि का अब कोई औचित्य नहीं रहा। बेंगलोर हवाई अड्डे ने वित्त वर्ष 2020-21 में नेट एनर्जी न्यूट्रल स्टेट प्राप्त कर ली है। ये नेट एनर्जी न्यूट्रल स्टेट क्या होती है, जानेंगे आज के current affairs में। एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक में हिमाचल ने ली है एक लंबी उछाल और तीसरे स्थान पर पहुंच गया है। गिफ्ट सिटी में स्थापित होगा भारत का पहला अंतरराष्ट्रीय समुद्री क्लस्टर। गिफ्ट सिटी गुजरात में है। वर्ल्ड एक्रीडिएशन डे जो है वो प्रतिवर्ष 9 जून को मनाया जाता है और इस बार भी ये प्रत्यायन प्रत्य, विश्व प्रत्यायन दिवस आपका 9 जून को मनाया गया। Rhea Chakraborty the Times 50 most desirable women 2020 में टॉप पर रही हैं भारतीय सेलिब्रिटीज में। अरुणाचल प्रदेश को के वाटर ब्यूरल को मिला है सर्वश्रेष्ठ फिल्म राष्ट्रीय पुरस्कार। और सुनील छेत्री ने अर्जेंटीना के लियोनेल मेसी को पछाड़ दिया है गोल के मामले में। रुकावटें होंगी, संदेह करने वाले भी होंगे, गलतियां भी होंगी, लेकिन कड़ी मेहनत के साथ कोई भी ऐसी सीमाएं नहीं है जिन्हें आप छू ना सकें। हर किसी के मार्ग में रुकावटें आती हैं, हर किसी के मार्ग में परेशानियां आती हैं। कभी-कभी तो ऐसा भी होता है कि जब आप दिन शुरू करते हैं तो लगता है आज ये काम हो ही नहीं पाएगा। जैसे कभी-कभी मेरे साथ current affairs को लेकर होता है, कभी कभी सुबह उठो तो पता लगा नेट नहीं, कभी कुछ नहीं। लेकिन अगर आप कठिन मेहनत करते हैं, कड़ी मेहनत करते हैं, तो ऐसा कहा जाता है कि हार्ड वर्क अक्सर टैलेंट को बीट कर देता है। कुछ लोग जो कभी भी ऐसे नहीं माने गए कि वो जीवन में कुछ भी हासिल करेंगे, जिसमें से कालिदास एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है। कालिदास को शुरू में मूर्ख समझा जाता था और बाद में ऐसा संस्कृत के महाविद्वान बने कि आज भी दुनिया उनके जो संस्कृत द्वारा लिखे हुए ग्रंथ हैं उनको पढ़ती है। तो अगर आप किसी को जवाब देना चाहते हैं तो मुंह से जवाब मत दीजिए, आप अपनी कड़ी मेहनत से उसको जवाब दीजिए और बिना किसी राह पे भटके हुए सिर्फ और सिर्फ फोकस करिए कि आप किस तरीके से इतनी कड़ी मेहनत कर पाएंगे। अगर आप कड़ी मेहनत कर पा रहे हैं तो यकीन मानिए आज नहीं कल आपका होगा।
आइए ले लेते हैं previous day revision. Previous day revision में हर साल विश्व महासागर दिवस जो है ये कब मनाया जाता है? हर साल विश्व महासागर दिवस जो है ये आपका 8 जून को मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र महासभा के छिहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? अब्दुल्ला शाहिद। वोल्कान बोजकिर को कह दीजिए बाय बाय टाटा खत्म। अब्दुल्ला शाहिद किस देश के हैं? आप ये कमेंट सेक्शन पर चाहें तो लिखकर बता सकते हैं, वरना एक दो स्लाइड में मैं आपको बता ही दूंगा। निम्नलिखित में से कौन सा देश एशिया प्रशांत राज्यों की श्रेणी में 2022-24 की अवधि के लिए संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक परिषद के सदस्य के रूप में चुना गया है? तो यह है भारत। तीन साल तक भारत इसका सदस्य रहेगा। एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2021 में आईआईटी इंदौर का रैंकिंग कितना रहा है? आईआईटी इंदौर का रैंकिंग 78 रहा है, जबकि 37 नंबर पर आपका आईआईएससी बेंगलोर रहा है। कौन सा देश 2024 में पहले एफआईएच हॉकी 5S विश्व कप की मेजबानी करने वाला है? तो हॉकी 5S विश्व कप की मेजबानी सबसे पहले ओमान करने वाला है। हॉकी 5S जो विश्व कप होगा उसमें हॉकी के मैदान में सिर्फ एक टीम से पांच खिलाड़ी हिस्सा लेंगे, चार फील्ड प्लेयर होंगे, एक खिलाड़ी आपका गोलकीपर होगा। भारतीय नौसेना को तीन M S sixty Romeo helicopter कौन सा देश देने वाला है? तो M S sixty Romeo helicopter का पहला बैच जिसमें तीन हेलीकॉप्टर हमें प्राप्त होने वाले हैं, M S sixty Romeo helicopter America से हमें प्राप्त होने वाले हैं। पारिस्थितिकी तंत्र की बहाली पर संयुक्त राष्ट्र दशक औपचारिक रूप से शुरू किया गया है, जो कब से कब तक चलेगा, यानी कि ये जो दशक है 2021 से लेकर 2030 तक, इसमें हमें अपने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को पाने के लिए मेहनत करनी होगी। और पेरिस जलवायु समझौते में हमने समझौता करवाया था कि भाई साहब 2020 से लेकर 2030 तक, वैसे 2021 से लेकर 2030 तक हम अपना कार्बन उत्सर्जन जो है उसको घटाने की कोशिश करेंगे और इसमें योगदान करेंगे कि इस सदी तक, इस सदी तक हमारे जो पृथ्वी का टेम्परेचर है वो किसी भी कीमत में डेढ़ डिग्री से ज्यादा ना बढ़े। और अगर डेढ़ डिग्री हम संभाल नहीं पाए तो कम से कम इतनी कोशिश करेंगे कि दो डिग्री से ज्यादा ना बढ़े, जो कि बहुत ही खतरनाक स्थिति होने वाली है। इसके अलावा 21 दिन 24 घंटे सब्जेक्ट है सिर्फ चार, उसके बाद सफलता है, मत चूको इस बार। examo लेकर आए हैं अभ्यास 21 डे चैलेंज, इसकी क्लासेस आज से शुरू हो रही हैं। टाइमिंग मेरे पीछे लिखी हुई है, आठ बजे रेमो सर आएंगे, आज नहीं आ रहे हैं लेकिन तीन बजे आपकी रेमो सर की क्लास आने वाली है। नौ बजे जीए और जीएस की क्लास आएगी, दीपक सर लेके आएंगे। दस बजे श्रीकांत सर, ग्यारह बजे सोनू सर, सात बजे आपके पूजा मैम। तो ये आपकी अंग्रेजी की कक्षाएं होंगी। आठ बजे आपका शीतल मैम जीएस की कक्षा लेके आएंगे और नौ बजे मैं लेकर के आऊंगा रीजनिंग की प्रैक्टिस। इसके अलावा अगर आप चाहें तो examo प्रो सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, कोड यूज करिएगा राहुल सर, जिससे आप मैक्सिमम डिस्काउंट जो उस दिन चल रहा होगा वो आपको वहां पर मिल जाएगा। दो नए बैच आज लॉन्च हो रहे हैं, श्रीकांत सर का अंग्रेजी का बैच और मेरा बैच। अगर आपने अभी तक रीजनिंग का ये दमदार बैच ज्वाइन नहीं किया है तो फटाक से ज्वाइन कर लीजिए। आइए रोज मिलते हैं, टॉपिक वाइज पढ़ेंगे, डिटेल में पढ़ेंगे, रीजनिंग आखिर क्या होगी इसको समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन अब इन सब बकवास के बाद, अच्छा कोड याद रखिएगा। कोड क्या मैंने बताया, भूल गया कोड। अरे कोड तो याद रखो, कोड है यार, ये तो सबसे जरूरी है। दुनिया कुछ पढ़ो चाहे ना पढ़ो, कोड तो जरूर पढ़ो, कोड ही तो इस्तेमाल करना है तुमको, क्योंकि इसका सीधा फायदा किसको होगा? मुझे होगा। तो अब चलते हैं, अब बिना किसी लाग लपेट के सीधे आपको ले चलते हैं आज के current affairs की ओर। आज के current affairs में पहली जानकारी है कि किस संगठन द्वारा आई फैमिलिया नाम का डेटाबेस लॉन्च किया गया। सर जी ये क्या बला है, क्यों ये लोग हमें जीने नहीं देते, हर रोज एक नया नया कुछ ना कुछ बना देते हैं। ये आई फैमिलिया डेटाबेस क्या है? देखिए आई फैमिलिया डेटाबेस जो है, पहली बात तो ये किस संगठन ने लॉन्च किया है ये पढ़िए, ये है इंटरपोल। सर ये इंटरपोल क्या होता है? रुको जरा, सब्र करो, सब बताएंगे कि इंटरपोल क्या होता है। इंटरपोल का मतलब होता है इंटरनेशनल लेवल वाली पुलिस, यानी कि अंतरराष्ट्रीय स्तर पर अगर पुलिस को कोई सहयोग करना होगा तो एक संस्था बनी है जिसमें कई सारे देश मिल करके इंटरपोल बनाए हुए हैं, ताकि हम जो पुलिस से जुड़ी हुई सामग्री है वो एक दूसरे के साथ हम क्या कर सकें, शेयर कर सकें। सर ये आई फैमिलिया क्या है, नाम से समझिएगा, आई मतलब मैं, इंटरनेट, फैमिलिया मतलब फैमिली। कभी-कभी क्या होता है कि कई लोग जब आज की डेट में हमारा विदेश जाना कितना आसान है, पहले के जमाने में थोड़ा ना कि झोला झंडा उठाए और आप जहाज पे लदे और उसके बाद निकल लिए। आज के टाइम पे आप फ्लाइट बुक करिए, यूं अमेरिका, यूं आप इंडिया, यूं जापान, यूं आप इंडिया, तो कहीं पे भी आप घूम सकते हैं। ऐसी स्थिति में अपराध की जो स्थितियां हैं वो बहुत बढ़ गई हैं और कभी-कभी कई सारी ऐसी लावारिस बॉडी हमें मिलती है जिसके बारे में पता लगाना मुश्किल हो जाता है कि ये कहां का है, किस देश का है, ये कौन है भाई, ये कौन था, तो इसके अस्तित्व के बारे में पता लगाना मुश्किल हो जाता है। तो इंटरपोल ने क्या किया है, डीएनए बेस्ड एक डेटाबेस तैयार किया है, जिसमें मान लीजिए कि किसी फैमिली का कोई बंदा गुमशुदा हो गया। अब अगर उस फैमिली का कोई बंदा गुमशुदा हो गया तो इंटरपोल वाले क्या करेंगे, उस फैमिली के सदस्यों का डीएनए सैंपल कलेक्ट करेंगे, उस डीएनए सैंपल को लेकर के आई फैमिलिया के डेटाबेस में डालेंगे। आई फैमिलिया के डेटाबेस में डालेंगे। अगर भविष्य में मान लीजिए किसी फैमिली ने कहा कि मेरा बंदा जापान गया हुआ था, वहां से गुमशुदा हो गया, जापान में कभी भी कोई भी अगर मान लो इस तरह की लावारिस बॉडी मिलती है जिसकी कोई आइडेंटिफिकेशन नहीं हो पा रही, तो उसको डीएनए सैंपल से मैच कराया जाएगा और अगर वो डीएनए सैंपल मैच कर गया तो इसके जरिए पता लग पाएगा कि वो आदमी कौन है। कभी कभी क्षत विक्षत शव मिलते हैं तो उनके बारे में पता लग पाएगा। ऐसा नहीं है कि हमारे पास इससे पहले डेटाबेस नहीं था, इससे पहले भी इंटरपोल के पास एक डेटाबेस था, पर उसमें डायरेक्ट डीएनए मैचिंग की जाती थी। डायरेक्ट डीएनए मैचिंग का मतलब यह होता है कि मान लीजिए कोई व्यक्ति है जो जिसके बारे में शक है कि ये बॉडी इस बंदे की हो सकती है, तो उसका टूथब्रश, उसके बाल, उसका कुछ भी उसके घर से जुटाई हुई चीजों को वो सैंपल के तौर पे कलेक्ट कर लेते थे और उसके इसके डीएनए से मैच कराते थे। अगर मैच कर गया तो ठीक, अगर मैच नहीं करा तो फिर हमें वो जो है वो मामला अनसॉल्व ही रह जाता था ये कौन है। लेकिन एक होती है किनशिप मैचिंग, इसका नाम याद रखिएगा। किनशिप मैचिंग में क्या होगा, फैमिली मेंबर से डीएनए लिया जाएगा। आज मैं गायब नहीं हो पा रहा हूं, कभी-कभी मैं गायब हो जाता हूं तो आ नहीं पाता हूं, आज मैं गायब नहीं हो पा रहा हूं तो पीछे वाला आपको छुप रहा होगा मेरे पीछे, तो आज आप काम चला लेना दोस्त, है ना।
तो किनशिप में क्या है, डीएनए जो है वो बायोलॉजिकल रिलेटिव से लिए जाएंगे और फिर उसको मैच कराया जाएगा। तो ये क्या ऑन करेगा, ये आपके लिए एक नई पॉसिबिलिटीज लेकर आए हैं इंटरपोल। इंटरपोल का इस सॉफ्टवेयर का नाम क्या है, इस डेटाबेस का नाम क्या है, आई फैमिलिया। डेटाबेस क्या होता है, डेटाबेस आप ये समझ लीजिए कि आपका एक तरह का रजिस्टर होता है जो कंप्यूटर पे होता है। मान लीजिए आपके स्कूल में आपने अटेंडेंस लगवाई होगी, आपके स्कूल में आपने attendance roll number 21 present sir, तो ये नाम कहां लिखे रहते थे, रजिस्टर में एक लिस्ट में लिखे रहते थे, उसमें से मैच करा लिया जाता था कि कौन किस क्लास में अटेंडेंस कब है। तो इसी तरीके का एक डेटाबेस जो है वो कंप्यूटर पे बनाया जाता है जिसके जरिए ये मैपिंग कराई जा सकती है। आई फैमिलिया में तीन घटक है, एक है आपका डेटाबेस। डेटाबेस में क्या है कि जो भी फैमिली है और जो चाहते हैं कि हमारे बंदों को ढूंढा जाए उनके डीएनए सैंपल उसके अंदर रख दिए जाएंगे। तीसरा क्या है कि एक डीएनए मैचिंग सॉफ्टवेयर होगा। भाई वो डीएनए रखोगे तो उसका क्या करोगे, अचार थोड़ा ना डालोगे, आप डीएनए मैच कराओगे, ये डीएनए ये डीएनए ये मैच कर गया, तो ये मैच करने के लिए आपको एक सॉफ्टवेयर की आवश्यकता होगी, आप मैच नहीं करा पाओगे। तो इस सॉफ्टवेयर का नाम क्या रखा गया है, बोनापार्ट। बिल्कुल सही पहचाने, नेपोलियन बोनापार्ट पे इसका नाम रखा गया है। और इसको अगर कुछ भी मान लो वो हो गया, मैच कर गया, तो ये पता कैसे चलेगा मैच कर गया, तो उनके परिवार को ऑटोमेटिकली एक नोटिफिकेशन जाएगा, फला देश की पुलिस को एक नोटिफिकेशन जाएगा कि भैया आपकी बॉडी जो है, आपके फला आदमी की बॉडी मिल गई है, वो यहां पर थी, उसका डीएनए मैच कर गया है, ये सारे चीज। तो इसमें तीन घटक कौन कौन से हैं, पहला डेटाबेस है जहां पर डीएनए सैंपल रखे जाएंगे, उन डीएनए सैंपल को मैच कराने के लिए तीसरा क्या होगा, बोनापार्ट होगा। बोनापार्ट क्या करेगा, वो एक सॉफ्टवेयर है जो मैचिंग कराएगा, स्कैनिंग कराएगा, और अगर मैचिंग हो गई तो तीसरा पार्ट क्या करेगा, नोटिफिकेशन भेज देगा फला आदमी को। अब बात कर लेते हैं भैया इंटरपोल क्या है। इंटरपोल जो है इसका फुल फॉर्म है international criminal police organisation, is an inter governmental organisation जिसमें एक सौ चौरानवे कंट्री जो है वो मेंबर है, यानी एक सौ चौरानवे देशों में अलग अलग जगह पर एक एनसीबी बना हुआ है। एनसीबी का मतलब होता है national central bureau. National central bureau जो है ये इंटरपोल से कनेक्टेड रहता है, ये एक तरह की आपस में एक संस्था है, हर देश में इसकी एक संस्था मौजूद होती है, यानी इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस है ये। हमारे देश में जो आईएनसीबी है यानी कि इंटरपोल नेशनल सेंट्रल ब्यूरो है, वो है सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन, यानी सीबीआई जो है वो हमारे यहां national central bureau of India है, यानी कि इंटरनेशनल पुलिस का एक पार्ट है। इसका मुख्यालय कहां पर है, इसका मुख्यालय लियोन फ्रांस में है। इंटरपोल का मुख्यालय कहां पर, फ्रांस में है। इंटरपोल में कितने कंट्री पार्ट कर रहे हैं, एक सौ चौरानवे कंट्री पार्ट कर रहे हैं। समय समय पर इंटरपोल विभिन्न तरह के नोटिस जारी करता है। रेड नोटिस वो जारी करता है अगर कोई भी वांछित अपराधी ढूंढना है तो, ये सभी एनसीबी में चला जाएगा, रेड नोटिस आ गया, ढूंढो इस आदमी को, पकड़ के निकालो कौन है ये आदमी। अगर येलो नोटिस जारी होता है तो कोई बंदा खो गया है तो उसके लिए येलो नोटिस जारी होगा। अगर कोई एडिशनल इंफॉर्मेशन आ रही है तो वो ब्लू नोटिस के साथ आएगी। ग्रीन नोटिस में वार्निंग और इंटेलिजेंस दिया जाएगा, भैया इनके ऊपर हमला होने वाला देख लो।
ऑरेंज नोटिस में इमिनेंट थ्रेट यानी कि कोई आतंकवादी घटना होने वाली है, कुछ भी एक आतंक आ रहा है या कुछ भी भय की स्थिति होने वाली है, इसको देख लो। पर्पल नोटिस जो होती है ये मॉडस ऑपरेंडी होती है, यानी कि नॉर्मली ऑपरेंट जो ऑपरेशन होते हैं उनको लेकर के जारी किया जाता है। ब्लैक नोटिस होता है अनआइडेंटिफाइड बॉडी, यानी कि जो भी अगर एक बंदा भेजा जाएगा उसके ऊपर एक ब्लैक नोटिस लगा हुआ है तो इसका मतलब ये बॉडी जो है आइडेंटिफाई नहीं हो पाई। तो यहां पर आज जो हम पढ़ रहे थे वो अनआइडेंटिफाइड बॉडीज के अंतर्गत पढ़ रहे थे। इसके लिए ब्लैक नोटिस जारी किया जाता है और इसके लिए आई फैमिलियर नाम का एक डेटाबेस तैयार किया है। किसने तैयार किया है? इंटरपोल ने। इसका मुख्यालय कहां है? लियोन फ्रांस में है। तो उम्मीद करता हूं ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगली जानकारी, जून 2021 में चुनाव आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो जून 2021 में आइए इससे पता लगाते हैं। थॉमस विजयन, याद आ गया इनको तो अभी N nature TTL photography award मिला है। इन्होंने औरंगा उटान की वो तस्वीर खींची थी, याद है आपको? हाँ भाई, उल्टा चढ़ने वाली, समझ में नहीं आ रहा था, उल्टा चढ़ रहा है सीधा जा रहा है, तो ये तो नहीं है भाई। डेविड डीएप, डेविड डीएप को इस बार का इंटरनेशनल मैन बुकर पुरस्कार दिया गया है at night all blood is black के लिए। सुनील अरोड़ा ये मुख्य चुनाव आयुक्त थे। एक आदमी बच गया जिसका नाम है अनूप चंद्र पांडे। अनूप चंद्र पांडे को आपके इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है। वैसे अगर हम लोग बात करें तो हमारे पास जो इलेक्शन कमीशन है इसका गठन 25 जनवरी, इसका गठन कब हुआ था? 25 जनवरी सन 1950 को इसका गठन हुआ था। आर्टिकल नंबर यानी अनुच्छेद नंबर 324 से लेकर 329 तक आपको इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में देखने को आपके संविधान में मिल जाएगा क्या क्या ताकत है। इसके अलावा 25 जनवरी 1950 को इसका गठन होने के कारण हर साल हम 25 जनवरी को मतदाता दिवस मनाते हैं। अब क्या सब कुछ हम ही बताएंगे? आप भी तो कुछ बताएंगे। पूछें तो जरा ये बताइए कि इस बार जो हमने मतदाता दिवस मनाया है वो कौन से नंबर का मनाया था? 25 जनवरी को मतदाता दिवस मनाए हैं ना, तो इस बार जो मतदाता दिवस मनाया है वो कौन से नंबर का मतदाता दिवस मनाया है? दिमाग पर ज्यादा जोर डालने की जरूरत नहीं है, जितना याद आए उतना बता दीजिएगा। तो हमारा जो चुनाव आयोग है उसमें तीन सदस्यीय निकाय है। पहले एक होते हैं मुख्य चुनाव आयुक्त, जो कि वर्तमान समय में आपके सुशील चंद्र हैं, जो कि आपके पहले चुनाव आयुक्त हुआ करते थे, अब उनको मुख्य चुनाव आयुक्त के रूप में प्रमोट कर दिया गया है। तो उनकी जो सिटवा रहा है वो खाली हो गया है और जो उनकी सिटवा है वो अब दोबारा भरी गई है अनूप चंद्र पांडे द्वारा। अनूप चंद्र पांडे कौन है? ये एक आईएएस ऑफिसर रहे हैं और ये बहुत सारे पदों पर काम कर चुके हैं। अभी हाल में जो सबसे बड़ी उनकी उपलब्धि थी, ये उत्तर प्रदेश के मुख्य सचिव के रूप में भी कार्य कर चुके हैं। तो इनको अपॉइंट किया गया है चुनाव आयोग में, चुनाव आयुक्त के तौर पर। मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? मुख्य चुनाव आयुक्त जो है वो सुशील चंद्र है। और आपके ये कौन बने? ये आपके चुनाव आयुक्त बने। इनके अलावा एक और चुनाव आयुक्त होते हैं, एक मुख्य चुनाव आयुक्त होते हैं, दो चुनाव आयुक्त होते हैं। तो दो चुनाव आयुक्त कौन है? दूसरे कौन है? राजीव कुमार। उनका नाम क्या है? राजीव कुमार। तो भैया ये कौन से नंबर का है? आप लोगों के कमेंट नहीं दिखाई दे रहे हमको।
ये कौन से नंबर का मनाया? देखो ये लोग कैलकुलेट करने लगे 1950 से। जी नहीं भाई मेरा, यहां पर लोचा है, इसको पहली बार 2011 में मनाया गया था। राष्ट्रीय मतदाता दिवस जो है ये पहली बार 2011 में मनाया गया था और इस साल हमने 11वां मतदाता दिवस मनाया है। इस साल हमने कौन सा मतदाता दिवस मनाया है? 11वां मतदाता दिवस, ग्यारहवां मतदाता दिवस मनाया। मेरे खुशी के चक्कर मेरी आवाज ही निकलना बंद हो गई थी। तो ये जो चुनाव आयुक्त होते हैं ना, इनका कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? छह वर्ष का, या फिर पैंसठ वर्ष की आयु तक जो भी पहले होता है उसके हिसाब से चलता है। तो यहां पे करना है। ये सब गए, सब होशियार बन रहे थे, ये मजा आ गई मुझे तो। अच्छा, इलेक्शन कमीशन के अलावा भी कुछ अपॉइंटमेंट हुए हैं। आपको याद होगा भारत सरकार इस टाइम क्या कर रही है, फेसबुक हो, ट्विटर हो, व्हाट्सएप हो, उनके लिए एक नए रूल लेकर आई है कि आपके खिलाफ अगर कोई कंप्लेन आती है या किसी कंटेंट के खिलाफ कोई कंप्लेन आती है तो उसको आपको अटेंड करना है 24 घंटे के अंदर, उसको एक्नॉलेज कर देना, यानी आपको बता देना है कि भैया आपकी कंप्लेन हमें रिसीव हो गई है, और 15 दिन के अंदर उस समस्या का निपटारा कर देना। यह करने के लिए आपको एक ग्रीवियंस ऑफिसर यानी शिकायतकर्ता अधिकारी की जरूरत पड़ेगी। तो हाल फिलहाल ट्विटर के साथ हमारा घमासान जारी है। ट्विटर है कि मान ही नहीं रहा, वो कह रहा तुम हो गए अपना, हम अपना अलग। तो भारत में फेसबुक ने स्फूर्ति प्रिया, स्फूर्ति प्रिया नाम है, इनकी तस्वीर मैं ढूंढता रहा, मिली नहीं मुझे, तो इनको अपना शिकायत अधिकारी बनाया है। किसने? भारत ने फेसबुक, भारत ने फेसबुक इंडिया ने स्फूर्ति प्रिया, प्रिया को अपना शिकायत अधिकारी बनाया है। इसके अलावा इससे पहले गूगल और व्हाट्सएप ने भी अपना अपॉइंट किया है। तो व्हाट्सएप ने, व्हाट्सएप ने जो अपॉइंट किया है अपना ग्रीवियंस अधिकारी, वो परेश बी लाल को अपॉइंट किया है। किसको अपॉइंट किया है? परेश बी लाल को अपॉइंट किया गया है। अभी हाल ही में इंटर इंडियन ब्रॉडकास्टिंग फेडरेशन का नाम बदलकर India broadcasting and digital foundation कर दिया गया है, जिसमें से डिजिटल मीडिया को संभालने के लिए विक्रमजीत सिंह, विक्रमजीत सेन को जो है वो अधिकारी बनाया गया कि भैया इसको संभालो जरा, डिजिटल मीडिया में जो उल्टा सीधा चल रहा है। तो नए IT rule के मुताबिक आपको अगर आपके पास 50 लाख से अधिक उपयोगकर्ता हैं और आप एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हैं, तो आपको अपने यहां एक शिकायत अधिकारी, एक नोडल अधिकारी और एक मुख्य अनुपालन अधिकारी का नियुक्ति करना बहुत जरूरी है। और ये व्यक्ति ऐसे होने चाहिए जो भारत में ही रहे। और इसके लिए अभी आपको देखा जाए तो फेसबुक ने स्फूर्ति प्रिया को अपॉइंट किया है, व्हाट्सएप ने परेश बी लाल को किया है, गूगल वाला अपडेट हो जाएगा तो वैसे ही मैं आपको बता दूंगा। हाल फिलहाल ट्विटर जो है ऐसा करने के मूड में नहीं है। अगर हम बात करें आंकड़ों के मुताबिक तो वर्तमान समय में सबसे ज्यादा यूजर तिरपन करोड़ यूजर जो हैं वो व्हाट्सएप पर हैं, इकतालीस करोड़ यूजर जो हैं वो फेसबुक पर हैं, 21 करोड़ यूजर जो हैं वो इंस्टाग्राम पर हैं, और इनमें से सबसे कम यूजर एक दशमलव पिछहत्तर करोड़ यूजर ट्विटर पे हैं, लेकिन इनका मामला जो है बन नहीं रहा। इसके अलावा एक और अपॉइंटमेंट अभी कल ही आया, ये कुछ मतलब घंटों पहले की न्यूज है।
इसीलिए इसको सजा वजा नहीं पाया, लेकिन फिर भी इस तरह से रिप्रेजेंट कर रहा हूं आपके सामने। एम के जैन का नाम आपने सुना है, पूरा नाम है महेश कुमार जैन। भाई साहब जो हैं ये आपके आरबीआई में डिप्टी गवर्नर के पद पर तैनात थे। इनके कार्यकाल को एक बार फिर से एक्सटेंड कर दिया गया है। पिछले बार ये जून 2018 में तीन साल के कार्यकाल के लिए आए थे, यानी जून 2021 में इनका कार्यकाल जो है वो खत्म होने वाला था, लेकिन एक बार फिर से इन्हें आरबीआई के डिप्टी गवर्नर का एक्सटेंशन मिल गया है। ये दो साल तक आरबीआई के डिप्टी गवर्नर बने रहेंगे। इसके अलावा जो आरबीआई में तीन और डिप्टी गवर्नर काम कर रहे हैं, क्योंकि आरबीआई ऐसी है जिसमें एक गवर्नर होता है और उसकी सहायता के लिए चार डिप्टी गवर्नर होते हैं। कितने गवर्नर होते हैं? चार। तो एक है आपके माइकल देवव्रत पात्रा, एमडी पात्रा, एक है आपके एम राजेश्वर राव और एक है टी रविशंकर। टी रविशंकर को अभी हाल ही में अपॉइंट किया गया था बीपी कानून गो की जगह, बीपी बढ़ाइए नहीं, बीपी कानून गो की जगह। तो माइकल देवव्रत पात्रा, एम राजेश्वर राव, टी रविशंकर और एम के जैन, ये आपके जो हैं आरबीआई के डिप्टी गवर्नर हैं। आरबीआई का गठन 1 अप्रैल 1935 में भारत के केंद्रीय बैंक के रूप में किया गया था। अब चलते हैं आपको अगली जानकारी की तरफ ले चलते हैं। अगली जानकारी है कि रूस हाल ही में औपचारिक रूप से ओपन स्काई पैक्ट से बाहर आ गया। इसका जवाब मैं चाहूंगा कि आप दे दीजिए। हुआ यह कि रूस में जब डोनाल्ड मतलब जब डोनाल्ड ट्रंप शासन में थे, ओपन स्काई ट्रीटी जो है ये 35 देशों के बीच में एक संधि है कि जब द्वितीय विश्व युद्ध हुआ तो लोगों को लगा यार ऐसा है कि कहीं ऐसा ना हो कि हम लोग आपस में गलत फहमी में ही एक दूसरे से लड़ जाए। तो क्या बोले क्या किया जाए भाई? कहें भैया ऐसा हो कि तुमको लगे कि हम कोई हथियार बनाए तो तुम हमारे यहां से उड़ान भर लो, हम तुम्हारे यहां से उड़ान भर ले, तो एक दूसरे के क्षेत्र के बारे में जानकारी होती रहेगी, इसमें कोई दिक्कत ही वाली बात नहीं है। रूस ने क्या करा, पिछले साल कुछ उड़ानों को मना कर दिया अमेरिका के कि भैया बार बार उड़ान ना भरो। ऐसा इसलिए हो रहा था कि 35 के 35 जो देश थे उसमें से अधिकतम देश जो है वो रूस के ऊपर ही उड़ान भर रहे थे। कहीं ऐसा तो नहीं रूस परमाणु बम बना रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं रूस कोई मिसाइल तैनात कर रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं। और ऐसे में रूस का कहना यह है कि उसे अपनी घरेलू उड़ानों में व्यवधान उत्पन्न हो रहा था, तो उसने कई उड़ानों को अनुमति नहीं दी। इससे खिसिया गए हमारे डोनाल्ड ट्रंप, उन्होंने कह दिया भाड़ में गई ओपन स्काई संधि, हम इससे निकल रहे हैं। ओपन स्काई संधि जो है ये 2002 में आपकी फाउंडेड हुई थी। कब हुई थी? 2002 में इसको फाउंड किया गया था, लेकिन अभी ये पिछले साल अमेरिका इस संधि से बाहर आ गया। अमेरिका में चुनाव होने वाले थे तो रूस ने कहा देख लेते हैं भैया अगले वाले जो आ रहे हैं वो ठीक है कि नहीं। तो डोनाल्ड ट्रंप के जाने के बाद जो बाइडन, जो अमेरिका के छियालीसवें राष्ट्रपति बने हैं, कौन से नंबर के राष्ट्रपति बने? छियालीसवें राष्ट्रपति। किस पार्टी से बिलोंग करते हैं? डेमोक्रेटिक पार्टी से बिलोंग करते हैं। उनके बारे में रूस सोच रहा था कि शायद इस आदमी के कुछ मतलब हमारे बात समझे ये, लेकिन जब जो बाइडन आए उन्होंने भी कह दिया भैया हम ओपन स्काई संधि में शामिल नहीं होंगे, अब हम एकदम बहुत ताकतवर आदमी बनने वाले हैं। अब इसमें दिक्कत क्या है कि क्यों ये लोग ओपन स्काई संधि में शामिल नहीं हो रहे हैं। एक्चुअल में क्या है कि इस तरह की संधियां जैसे कि परमाणु हथियार अप्रसार संधि है या आपकी हथियार अप्रसार संधि है, किसी भी तरह की इस तरह की जो संधि होती है वो कहीं ना कहीं तकनीकी रूप में बढ़ने में दिक्कत पैदा करती है।
दुनिया का जो सबसे तेजी से तकनीकी रूप से बढ़ने वाला देश है जिससे पूरे विश्व को खतरा पैदा हो रहा है वो है चाइना। अब लोगों की लड़ाई रूस से नहीं है, एक टाइम हुआ करता था कि लोगों की लड़ाई रूस से होती थी, अब लड़ाई है चाइना से, क्योंकि चाइना ने अपना टेक्निकल टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट जो है बहुत तेज कर लिया। जैसे उसने कृत्रिम सूर्य अभी बना लिया, मिसाइल वो धड़ाधड़ लॉन्च किए जा रहा है, मंगल पे वो पहुंचा ही जा रहा है। तो ऐसे में अमेरिका को डर सताने लगा है कि कहीं उसे विश्व शक्ति का खिताब ना छिन जाए। तो चाइना के डर की वजह से अमेरिका इस तरह की किसी भी संधि से बाहर आना चाहता है और खुल के उड़ना चाहता है। तो अब ये पता नहीं भविष्य में हमारे लिए सही होने वाला है कि गलत होने वाला है, लेकिन इस संधि में ओपन स्काई संधि जो कि 1 जनवरी 2002 को प्रभावी हुई थी, इसमें वर्तमान समय में 35 देशों ने साइन कर रखा था। अब इससे व्लादिमीर पुतिन जो कि रूस के राष्ट्रपति हैं, उन्होंने कह दिया भैया हमसे भी ना हो पाएगा, तुम लोग क्या समझे हो, मतलब अपना जब मन हो तो आ जाओ, जब मन हो तो चले जाओ, हमको जब मन हो तो, तो रूस ने कहा भैया अब हम भी इस संधि से क्या हो रहे हैं, बाहर हो रहे हैं, यानी अब हम अपने ऊपर किसी को उड़ान भरने नहीं देंगे, अगर जबरदस्ती उड़ान भरोगे तो मार कंटाप मार कंटाप सुझा देंगे। तो ट्रीटी ऑन ओपन स्काई जो है ये 1 जनवरी 2002 को फाउंड की गई थी, इस पे साइन 24 मार्च उन्नीस सौ बानवे को हुए थे, इसमें प्रोविजनल एप्लीकेशन साइन हुए थे। वर्तमान समय में इसके जो रेटिफायर्स थे वो 35 थे, अब ये दोनों देश बाहर हो जाएंगे तो 33 हो जाएंगे और इस संधि का कोई मतलब भी बचेगा नहीं। तो I think आपको पता चल गया कि ओपन स्काई संधि क्या है, ठीक है, समझ में आ गया जी। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से किस हवाई अड्डे ने वित्त वर्ष 2020-21 के नेट एनर्जी न्यूट्रल स्टेटस की प्राप्त कर ली है? अब हम कहां पहुंच गए, घूमते घूमते हम रूस तो घूम ही आए, अब हमको चलना पड़ेगा बेंगलोर। बेंगलोर में एक हवाई अड्डा है जिसका नाम है केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट। क्या आप जानते हैं कि भारत में कुल कितने इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैं जहां से आप अंतरराष्ट्रीय स्तर की उड़ानें प्राप्त कर सकते हैं? तो अभी हाल फिलहाल केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने एनर्जी न्यूट्रल स्टेट का दर्जा प्राप्त कर लिया है। भाई साहब ये एनर्जी न्यूट्रल स्टेट क्या होता है? एनर्जी न्यूट्रल स्टेट का मतलब यह है कि जैसे आप हैं, आप एनर्जी न्यूट्रल नहीं है। क्यों? क्योंकि आपको रोटी खानी होती है तो आप गेहूं नहीं उगाने जाते हो, आपको चावल खाना होता है तो आप चावल उगाने नहीं जाते, पकाते जरूर हो, वो बात अलग है। तो ऐसे कोई भी संस्था जितनी एनर्जी की उसको आवश्यकता है वो खुद पैदा कर ले, खुद अपने पास बना ले, खुद ही उसका उपभोग कर ले और कहीं और से आपका उपभोग ना करे, यानी कि अपनी एनर्जी को खुद रिन्यूएबल तरीके से बनाने में सक्षम हो, इस तरीके की जो संस्थान होते हैं उन्हें एनर्जी न्यूट्रल स्टेट कहा जाता है। ऐसा नहीं है कि भारत में पहली बार कोई हवाई, भारत में पहली बार कोई संस्था ऐसी, इससे पहले भारतीय रेलवे ने यह मुकाम हासिल कर रखा है। तो मैंने आपसे पूछा था अभी कि देश में कुल कितने इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैं, तो देश में आपके 34 परसेंट, 34 इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैं। 100% एनर्जी जो है वो सौर ऊर्जा से ना आए, कहीं से भी आए, आप अपने एनवायरमेंट के जरिए चाहे विंड टनल लगा लें, चाहे कुछ भी लगा लें, ऐसा नहीं कि सोलर पावर से आनी जरूरी है। आप कुछ भी ऐसा करें जिससे आप एनर्जी अपनी खुद की बना, अब जनरेटर नहीं आएगा इसमें, क्योंकि जनरेटर में जो तेल डालोगे वो बाहर से आएगा, भाई जनरेटर में जो तेल डालोगे वो बाहर तो जनरेटर नहीं आता है, इसमें सोलर पावर आता है, आपका विंड एनर्जी आता है। इसके अलावा जियो थर्मल अगर आपके पास हो गया तो वो भी आप यूज कर सकते हो। तो केम्पेगौड़ा अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डे ने 2020-21 के नेट एनर्जी न्यूट्रल स्टेट का दर्जा प्राप्त कर लिया है और 40 मिलियन यूनिट सोलर पावर और ओपन एक्सेस के जरिए विंड पावर की खरीद भी उसने शुरू कर दी है। एलईडी अपना रहा है जिससे उसका ऊर्जा उपभोग कम हो गया है और इस तरीके से उसने अपना ऊर्जा उपभोग भी कम किया और यहां पे ऊर्जा प्रोडक्शन जो है उसने बढ़ा दिया। तो केम्पेगौड़ा हवाई अड्डे कहां पर है? बेंगलोर में। इसके अलावा एक पुरानी न्यूज यहां पर पढ़ते पढ़ते मेरे आंख में लग गई, लगी नहीं मतलब मेरे सामने आ गई, आंख मेरी ठीक है। 15 फरवरी 2020 को इंडियन रेलवे जोन, जो कि साउथ कोस्टल रेलवे है यानी कि एससीआर जोन है, इसको बोला गया है कि ये पहला पहला भारत में पहला, अपने टाइप में ये भारत का पहला एनर्जी न्यूट्रल स्टेशन जिसने बनाना शुरू कर दिया था। तो साउथ कोस्ट रेलवे जो है, साउथ कोस्टल रेलवे जो है वो इंडिया में पहली मतलब कोई संस्था बनी थी जिसने एनर्जी न्यूट्रल स्टेट को अपनाना शुरू कर दिया था। ठीक है, हाँ, ऐसे तो बहुत सारे एयरपोर्ट हैं जो फुल्ली एयर, जैसे पुदुचेरी एयरपोर्ट आपका फुल्ली आपका सौ प्रतिशत सोलर पावर से चलता है, और केरला का कोच्चि एयरपोर्ट जो है ये सबसे पहला, भारत का क्या एशिया का सबसे पहला एयरपोर्ट है जो पूरी तरीके से आपका सोलर पावर पे चलता है। तो यहां पर इसको बोला गया है एनर्जी न्यूट्रल स्टेट, लेकिन सोलर पावर पे चलना और सौ प्रतिशत सोलर पावर पे चलना और सौ प्रतिशत आपका एनर्जी न्यूट्रल स्टेट होना, दोनों में फर्क है। यानी इसमें किसी भी तरीके की बाहर से एनर्जी ली ही नहीं जा रही, उसमें कहीं ना कहीं से बिजली आ रही होगी। मतलब सौ प्रतिशत सोलर पावर का मतलब हो गया कि आपके घर में मान लीजिए दस लाइटें लगी तो दसों लाइट आप सोलर पावर से चला सकते हो, लेकिन मान लो सोलर पावर उपलब्ध नहीं है तो आप जनरेटर से भी चला रहे हो, तो ये सौ प्रतिशत आप सोलर पावर प्राप्त कर लिए। लेकिन अगर आप, आपको बोला जाए कि आपका घर एनर्जी न्यूट्रल हो गया है, यानी आपके घर में बाहर से बिजली आ ही नहीं रही है, आपके घर में जितने भी इक्विपमेंट लगे हैं वो सारे सोलर पावर से चल रहे हैं या विंड पावर से चल रहे हैं। अब समझ में आया एनर्जी न्यूट्रल क्या है और हंड्रेड परसेंट सोलर पावर क्या है। हंड्रेड परसेंट सोलर पावर का मतलब यह है कि कनेक्शन सब जगह पहुंच गया। अगली जानकारी पे चलते हैं। एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक 2020-21 में कौन सा राज्य तीसरे स्थान पर आया है? माफी चाहूंगा, जल्दी चलना पड़ेगा हमें। तो ये जो है हिमाचल प्रदेश। पिछले साल जो था हिमाचल प्रदेश की दिक्कत बहुत ज्यादा थी, हिमाचल प्रदेश ने एकदम से उछाल मारा है। पिछले साल ये 18वें नंबर पर था और अचानक से ये तीसरे नंबर पर पहुंच गया है। तो एनीमिया मुक्त भारत, एनीमिया क्या है? एनीमिया एक बीमारी है जिससे रक्त अल्पता भी कहते हैं, यानी कि आप ये कह सकते हैं कि आयरन डिफिशियंसी सिंड्रोम बोला जाता है इसे, कि आपके शरीर में खून में कमी हो जाए। जितनी आवश्यकता है लाल रुधिर कणिकाओं की आपके शरीर में, उतनी आपके शरीर में ना हो। इससे बचने का एक ही तरीका है, और अगर आपको रक्तअल्पता है तो आपको छोटी-छोटी बातों में चिड़चिड़ापन आएगा। सबसे पहले तो सबसे पहला लक्षण यही है, अगर आप छोटी-छोटी बातों में गुस्साते हैं, आंखों के नीचे डार्क सर्कल आना शुरू हो जाएंगे। आप अगर जरा सी बात में कमजोरी महसूस करते हैं, सांस लेने में आपको दिक्कत होती है, थकान होती है, तो इसमें ये आपके खून की कमी के लक्षण हैं, जिसे एनीमिया बोला जाता है। और भारत में इसके बहुत सारे रोगी हैं जिनकी सबसे बड़ी वजह जो है वो कुपोषण है, क्योंकि उनको खाना पीना सही ढंग से नहीं मिलता। ऐसे में अगर उनको ये दूर करना है तो उन्हें आयरन की गोलियां लेना चाहिए, तब वो ठीक हो जाएंगे। तो हाल फिलहाल मध्य प्रदेश जो है सबसे सबसे पहले स्थान पर है, जहां पे एनीमिया के केसेस जो है वो बहुत कम है। उड़ीसा जो है दूसरे स्थान पर और तीसरे नंबर पर आपका क्या होना गया है, हिमाचल प्रदेश। तो एनीमिया मुक्त भारत में हिमाचल प्रदेश जो है वो तीसरे नंबर पर है। हिमाचल प्रदेश ने अभी हाल ही में 1100 नंबर, ये उनका सेवा संकल्प हेल्पलाइन है जिसे लॉन्च किया है। वर्ल्ड बेड सेंसस लॉन्च की गई है पोंग डैम में। पोंग डैम जो है ये किस नदी पर बना हुआ है? पोंग डैम, पोंग डैम पर अभी हाल ही में वाटर बर्ड संख्या, वर्ल्ड बर्ड नहीं, वाटर बर्ड यानी कि जलीय जीव, जलीय पक्षियों की गणना की गई थी। ये आपका ब्यास नदी पर बना हुआ है। मैं एक बहुत ही आसान क्वेश्चन पोंग डैम से जुड़ा हुआ पूछता हूं, क्या आप बता सकते हैं कि पोंग डैम जो है ये रामसर साइट है या नहीं? वर्तमान समय में भारत में 42 रामसर साइट हैं। आपको केवल इतना बताना है कि पोंग डैम जो है वो भारत की रामसर साइट के लिस्ट में है या नहीं। हाँ जी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो पोंग डैम जो है ये भारत की राम, मैंने ब्यास नदी तो बता ही दिया, ये बताओ कि ये रामसर साइट है कि नहीं। भारत में अगर आपको हींग कल्टीवेशन अगर दिखेगा, हींग की खेती कहीं पर दिखेगी तो वो पहली बार हिमाचल प्रदेश में ही की जा रही है। हिमाचल प्रदेश ने ई पंचायत पुरस्कार 2020 का जीत लिया था। शहरी रोजगार गारंटी योजना के अंतर्गत 120 दिनों का रोजगार जो है वो हिमाचल प्रदेश ने ही प्राप्त किया था। 100% एलपीजी कवरेज में जो आता है वो आपका हिमाचल प्रदेश ही आता है। इसके अलावा अटल टनल के नाम, अटल टनल के लिए भी हिमाचल प्रदेश जो है वो काफी फेमस है। कैपिटल की बात कर लें तो कैपिटल शिमला है, थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। गवर्नर बंडारू दत्तात्रेय हैं, चीफ मिनिस्टर जयराम ठाकुर हैं। Great Himalayan national park, Pin valley national park, Kheer Ganga national park, Simlapal national park, ये प्रमुख नेशनल पार्क यानी राष्ट्रीय उद्यान है हिमाचल प्रदेश में। डैम की बात करें तो भागरा डैम, पंडोह डैम, नाथपा झाकड़ी और चमेरा डैम प्रमुख डैम है, जिसमें से भागरा डैम किस नदी पर बना है? अब अगर तुमको भाखड़ा नंगल पता नहीं है कि भाखड़ा नंगल किस नदी पर बना है तो भैया ये समझ लो अब तुम्हारा जीएस पढ़ना बेकार है। तो जीएस का सीए ये है आपका हिमाचल प्रदेश। लद्दाख से नीचे आएंगे, जम्मू कश्मीर के बगल में आएंगे, आपको हिमाचल प्रदेश मिल जाएगा। इसकी सीमा उत्तराखंड से भी टच करती है, इसकी सीमा उत्तर उत्तर प्रदेश से भी टच करती है। कंफ्यूज मत होइएगा, इसकी सीमा दिल्ली से टच नहीं करती है, इसकी सीमा हरियाणा और पंजाब से टच करती है। इसके अलावा 25 जनवरी 1971 को 18वें राज्य के रूप में यह सामने आया था। स्नो लेपर्ड हिम तेंदुआ यहां का आपका स्टेट एनिमल है। स्टेट बर्ड है हिमालयन मोनल। स्टेट ट्री है देवदार। कोटगढ़ जो है इसे एप्पल बाउल ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। स्टेट गेम है वॉलीबॉल। प्रमुख डांस फॉर्म डांगी, छनक, छाम, जयंतिया, नाटी। नाटी प्रमुख डांस फॉर्म है। लोकसभा में 4 सीटें, राज्यसभा में 3 सीटें, 12 डिस्ट्रिक्ट जो हैं, यानी कि आपको पूछा जाए कभी कि हिमाचल प्रदेश में कितने जिले हैं तो भैया 12 जिले हैं। सत्रह, क्या बात है, आंसू जिरवन, साफ साफ। पीडीएफ क्यों नहीं मिली, आज से मिलने लगेगी। मैं एक एक्सपेरिमेंट कर रहा था। इसके अलावा राज्य से जुड़ी हुई एक न्यूज मैं आपको और बता रहा हूं जो सुनकर आप एकदम हिल जाएंगे। जैसे हमारे यहां जो सबसे बड़ा अवार्ड होता है वो कौन सा होता है? भारत रत्न होता है। इसी तरीके पे उसके बाद आता है पद्म विभूषण, फिर आता है पद्म भूषण और फिर आता है पद्मश्री। तो असम सरकार ने कहा कि हम भी भैया ऐसा ही कुछ करेंगे, हम भी देंगे असम रत्न, हम भी देंगे असम विभूषण, हम भी देंगे असम भूषण और असम श्री। आइए इस न्यूज के बारे में बात करते हैं। असम गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि वो भी भारत रत्न और पद्म अवार्ड की तरीके अवार्ड देगी। इसमें उसने बोला है कि हर साल एक व्यक्ति को असम रत्न अवार्ड देंगे।
असम विभूषण जो है ये तीन लोगों को देंगे और असम भूषण जो है ये पांच लोगों को देंगे, जबकि असम श्री अवार्ड जो है वो दस लोगों को देंगे। तो इस तरीके का अवार्ड शुरू करने वाला असम जो है वो पहला राज्य है, जिसमें वो आपका असम रत्न अवार्ड जो है वो पांच लाख रुपए का होगा, असम विभूषण जो होगा वो तीन लाख का होगा, असम श्री असम भूषण जो होगा वो दो लाख का होगा और जो असम श्री होगा वो एक लाख का होगा। मतलब मामला कुछ ऐसा है कि पांच तीन दो एक, रत्न, विभूषण, भूषण और श्री, ऐसा आप याद कर सकते हैं। असम के मुख्यमंत्री कौन है? ये इनके जो तस्वीर देख रहे हैं ये है हिमंत बिस्वा शर्मा। अभी हाल ही में इन्हें बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन का सदस्य चुना गया है और भारत में बैडमिंटन अथॉरिटी ऑफ इंडिया के ये जो है आपके हेड है। देश का पहला अंतरराष्ट्रीय समुद्री सेवा क्लस्टर किस राज्य में शुरू किया जा रहा है? समुद्री सेवा है तो समुद्र के किसी राज्य में शुरू किया गया होगा। अब देखा जाए अरे बाप रे, गुजरात, गोवा, उड़ीसा, केरला सभी समुद्री राज्य है, तो कहां शुरू किया गया? यह शुरू किया गया है गुजरात में। गुजरात में समुद्री सेवा क्लस्टर का मतलब क्या है कि किसी भी तरीके की आपको समुद्री सेवा जर, जर, जरूरत है, आपको माल ले जाना है, माल ले आना है, आपको स्टोर करना है, आपको आ, किसी मार्केटिंग करनी, कुछ भी करना है, आप यहां पर कर सकते हैं। तो गुजरात मैरीटाइम बोर्ड ने गिफ्ट सिटी, गुजरात मैरीटाइम बोर्ड का एक गिफ्ट सिटी है, देश का पहला अंतरराष्ट्रीय समुद्री सेवा क्लस्टर जो है वो स्थापित करेगा। समुद्री क्लस्टर को एक समर्पित पारिस्थितिक यानी एक इकोसिस्टम ये प्रोवाइड करेंगे, जिसमें बंदरगाह भी होगा, शिपिंग भी होगी, रसद सेवा यानी कि आपका सर्विस प्रोवाइडर भी होगा, लॉजिस्टिक सर्विस भी आपको मिलेगी, इसके अलावा गवर्नमेंट रेगुलेटर्स भी होंगे। सारा का सारा मतलब कागज बनवाना है बनवा बगल में बनवा लो, माल स्टॉक करना है वहां पे बगल में करा लो, माल भेजना है वहां से भेज लो, माल लोड करना है यहां से कर लो, मतलब सारा मामला एक ही जगह पर आ जाएगा। तो ये कौन करने वाला है? गुजरात करने वाला है। विश्व प्रत्यायन दिवस कब मनाया जाता है? हर साल। विश्व प्रत्यायन दिवस यानी कि वर्ल्ड एक्रीडिएशन डे। एक्रीडिएशन का मतलब होता है, एक्रीडिटेशन डे का मतलब होता है कि हम कहां तक पहुंचे, जैसे खुद का मूल्यांकन करना। तो ये आपका प्रत्येक वर्ष 10 जून को मनाया जाता है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल कितने कब पहुंचे हैं, इसमें अभी हाल ही में हमें पता चला कि हमारी रैंकिंग कितनी हो गई है, 117 हो गई। पिछले साल हम कौन से नंबर पे थे? 115 नंबर पर थे। कुछ मामलों में हम पिछड़ गए जिसकी वजह से हमारी रैंकिंग कितनी हो गई है, 117 हो गई है। 10 जून को मनाया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन फिर भी आपको पता होना चाहिए। माफी चाहूंगा, 9 जून को मनाया जाता है, 10 जून तो आज ही है, माफी चाहूंगा गलती हुई मुझसे, 9 जून को मनाया जाता है। तो प्रतिवर्ष 9 जून को वैश्विक स्तर पर व्यापार एवं अर्थव्यवस्था में प्रत्यायन की भूमिका को रेखांकित करने के लिए और इसे बढ़ावा देने के उद्देश्य से विश्व प्रत्यायन दिवस मनाया जाता है। एक्रीडिएशन का आप मतलब ऐसे समझ सकते हैं कि मान्यता प्राप्त हो गई आपको किसी चीज की। जैसे कॉलेजों में एक्रीडिएशन होता है, नेशनल एजुकेशन एक्रीडिएशन, जैसे आप कोई संस्था है तो उसका एक्रीडिएशन होता है। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को कार्यान्वयन के समर्थन में प्रत्यायन केंद्रित है, यानी कि कैसे कोई संस्था जो है वो कितना हद तक पहुंच चुकी है हम सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त कर सके। तो इसकी जो मापन प्रणाली है उसके लिए ये डे हर साल मनाया जाता है। यह मनाया जाता है अंतरराष्ट्रीय प्रयोगशाला प्रत्यायन सहयोग और अंतरराष्ट्रीय प्रत्यायन फोरम द्वारा स्थापित किया जाता है और भारत की गुणवत्ता परिषद जो है वो इसको चेक करती रहती है। 9 जून को एक और दिन मनाया जाता है, वो है बिरसा मुंडा की पुण्यतिथि। जो लोग भी बिहार झारखंड से होंगे उनको जरूर पता होगा कि बिरसा मुंडा कौन थे। बिरसा मुंडा जो थे एक आदिवासी जन नेता थे और इन्हें धरती बाबा के रूप में जाना जाता था। धरती बाबा को 9 जून 1900 को अंग्रेजी ने, अंग्रेजों ने जहर देकर मार दिया था, क्योंकि इन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ काफी ज्यादा आंदोलन किए थे। बाकी की कहानी मैंने यहां पर लिख रखी है, आप उसे पढ़ सकते हैं। टाइम मोस्ट डिजायरेबल वुमेन की लिस्ट में किस महिला ने नंबर 1 स्थान हासिल किया है? तो पिछले साल पूरे टाइम न्यूज चैनल पर बनी रहने वाली रिया चक्रवर्ती ने इसमें पहला स्थान हासिल किया है। The Times most desirable women की सूची में उनको लग रहा है कि भाई सबसे ज्यादा इनके बारे में चर्चा हो रही है, मतलब लोग इनके बारे में ज्यादा बातचीत कर रहे हैं, तो रिया चक्रवर्ती ने पहला स्थान हासिल किया है, जबकि सुशांत सिंह राजपूत ने पुरुषों के मामले में पहला स्थान हासिल किया था। इस बार मिस यूनिवर्स कौन बनी है? एंड्रिया मेजा। मिस यूनिवर्स इस बार कौन बनी है? एंड्रिया मेजा। 2020 की तीसरी रनर अप रही। चौथे स्थान पर भारतीय एडिलिना कैस्टिलो, एडलिन कैस्टिलिनो जो है इन्होंने सूची में चौथा स्थान प्राप्त किया। तीसरी रनर अप नहीं, चौथा स्थान इन्होंने प्राप्त किया था इसमें। अब अच्छा, इस सूची में इन्होंने दूसरा स्थान प्राप्त किया, माफी चाहूंगा, इस सूची में इन्होंने दूसरा स्थान प्राप्त किया है। मिस यूनिवर्स में ये चौथे स्थान पर रही थी और इस सूची में कौन से नंबर पर? दूसरे नंबर पर। अभिनेत्री दिशा पटानी, दिशा पटानी कौन है पता नहीं। कायरा आडवाणी और दीपिका पादुकोण क्रमशः तीसरे, चौथे और पांचवें स्थान पर रही हैं। तो ये सूची उन लोगों की जारी की जाती है जो पिछले साल काफी ज्यादा चर्चा में रहे हैं। अगली जानकारी, किस राज्य की वाटर ब्यूरियल सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 में पर्यावरण संरक्षण पर सर्वश्रेष्ठ फिल्म राष्ट्रीय पुरस्कार जीता है? आप कहोगे सर सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों की घोषणा तो मार्च में हो गई थी, ये न्यूज अब क्यों बता रहे हैं? इस फिल्म को अभी चुना गया। पर्यावरण संरक्षण का जो अवार्ड है, यानी इन्वायरमेंट कंजर्वेशन की कैटेगरी में जो अवार्ड है वो अभी दिया गया और ये इस बार दिया गया है असम की एक, असम की एक मूवी है वाटर ब्यूरियल। वाटर ब्यूरियल का मतलब आप समझ पा रहे होंगे, वाटर ब्यूरियल का मतलब यह है कि इसमें एक काला जादू टाइप का दिखाया गया है, पानी को लेकर के एक संस्कार किया जाता है, उसके ऊपर ये फिल्म बनी है और ये पानी के कंजर्वेशन यानी कि पानी के संरक्षण के ऊपर काम करती हुई ये फिल्म है। तो हाल फिलहाल अरुणाचल प्रदेश की, असम नहीं अरुणाचल प्रदेश, माफी चाहूंगा, क्या हो गया है, दिमाग एकदम पगला गया मेरा। अरुणाचल प्रदेश की वाटर बेरियल को सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 में पर्यावरण, इसको चेक करेक्ट कर लीजिएगा, असम नहीं अरुणाचल प्रदेश, सर्वश्रेष्ठ फिल्म राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है।
फिल्म जो स्वतंत्र फिल्म निर्माता शांतनु सेन द्वारा निर्देशित है, लोकप्रिय असमिया उपन्यास सबा कोटा मनु से प्रेरित है, जो एसे दोरजी थोंगची द्वारा लिखा गया है। इस वाटर विलेज में मोनपा बोली में आयोजित की गया है, मतलब इस फिल्म को लिख, इस फिल्म को जो बनाया गया है वो मोनपा बोली में बनाया गया है, जो इसकी लैंग्वेज है वो मोनपा है। अरुणाचल प्रदेश में एक स्थानीय जनजाति के एक डार्क अनुष्ठान के बारे में है। डार्क अनुष्ठान मतलब जो तांत्रिक से जुड़ा हुआ अनुष्ठान होता है उसके बारे में। इसके अलावा फिल्म से जुड़ी हुई एक और कहानी, सड़सठवें जो आपके फिल्म नेशनल फिल्म अवार्ड घोषित हुए थे, उसमें बेस्ट फीचर फिल्म का अवार्ड दिया गया था मराक्कर को, लायन ऑफ अरेबियन सी को, जो मलयालम फिल्म है, इसको बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला था। बेस्ट डायरेक्शन बहत्तर होरेन को ये हिंदी के लिए मिला था। इसके अलावा अगर आप बात करें नेशनल फिल्म अवार्ड में ही जो सबसे बड़ा अवार्ड होता है वो होता है दादा साहब फाल्के अवार्ड, जो कि इस बार रजनीकांत जी को दिया गया है। और बाकी के इसमें कई सारे अवार्ड होते हैं, जैसे golden lotus award, best feature film, best director, best popular film, इनको दिया जाता है। सिल्वर लोटस अवार्ड जो है वो बेस्ट एक्टर वगैरह को दिया जाता है, बेस्ट सिंगर वगैरह को दिया जाता है। इतना डिटेल में नहीं जाना है, लेकिन आपको यह ध्यान में रखना है कि राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों के अंतर्गत जो लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड होता है उसको किस नाम से जाना जाता है, दादा साहब फाल्के अवार्ड से। इसके अलावा एक और अवार्ड होता है जो दादा साहब के फिल्म, दादा साहब फाल्के फिल्म अवार्ड होते हैं, वो एकदम अलग है, ये एकदम अलग है, ठीक है। इसके अलावा अभी हाल ही में फिल्मों से जुड़ी हुई एक और चर्चा है। जो तस्वीर आप देख रहे हैं, हमें पता है कि आप इधर ही तस्वीर देखिए, मुझे मत देखिए, तस्वीर ही आप देखिए, ठीक है। देखो देखो देखो, तो फिल्म मेकर है लक्ष्मी देवी। भाई साहब ये डॉक्टर भी हैं और डॉक्टर के बाद इनको लगा कि इनको एक्टिंग में कुछ करना चाहिए, तो इन्होंने खुद की एक फिल्म प्रोड्यूस की जिसका नाम है when the music changes. When the music changes को प्रोड्यूस किया है फिडी टॉकीज ने। फिडी टॉकीज जो है ये इन्हीं का स्टार्टअप है, इनका नाम है लक्ष्मी देवी। ये एक अमेरिका की रहने वाली हैं और इन्होंने होस्टन इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में अपनी movie when the music change के लिए अभी हाल ही में गोल्ड रैमी अवार्ड जीता है। और ऐसा पहली बार हो रहा है कि किसी भारतीय निर्देशक या निर्माता को गोल्ड रैमी अवार्ड से सम्मानित किया गया है। इससे पहले ये award Spielberg, Lucas, Ang Lee, Coen brothers, Ridley Scott, कई सारे फेमस हॉलीवुड एक्टर को ही मिला है। वर्ल्ड फेस्ट जो है, वर्ल्ड फेस्ट का गोल्ड रैमी अवार्ड जो है ये दुनिया का सबसे पुराना और सबसे बड़ा फिल्म और वीडियो कंपटीशन अवार्ड माना जाता है, ठीक है। चलिए जल्दी जल्दी खत्म करना पड़ेगा, मेरे पीछे की बैटरी जा रही है। तिलोत्तमा सोम को अभी हाल ही में, जो तस्वीर आप देख पा रहे हैं यह है तिलोत्तमा सोम की, इनको अभी हाल ही में यूके एशियन फिल्म फेस्टिवल में इनकी फिल्म राहगीर, राहगीर जो कि झारखंड में शूट हुई थी, इसके लिए इनको बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है। ये वेफेरर्स मतलब होता है जो डेली बेसिस पे काम करते हैं, तो ये उनकी तीन स्ट्रेंजर्स के ऊपर कहानी चलती है जो डेली बेसिस पे रहते हैं, और इसको डायरेक्ट किया है गौतम घोष ने। तो गौतम घोष द्वारा डायरेक्ट एक फिल्म है राहगीर, उसमें काम किया है तिलोत्तमा वर्मा ने। उनको अभी हाल ही में यूके एशियन फिल्म फेस्टिवल में आपका बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया है। और ऐसा पहली बार हो रहा है कि UK film Asian UK Asian film festival में किसी भारतीय महिला को यह अवार्ड दिया गया है। तिलोत्तमा सोम ने यह साबित कर दिया है कि शकल सूरत इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होती है जितना कि आपका टैलेंट। सुनील छेत्री ने अभी हाल ही में बवाल मचा दिया है, लियोनेल मेसी को पीछे छोड़ दिया है। इन्होंने इन्होंने इंटरनेशनल फुटबॉल में आपके चौहत्तर गोल जो है वो दाग दिए हैं। अभी बांग्लादेश के खिलाफ इन्होंने दो गोल दागे, जिससे ये अब तक के सबसे एक्टिव फुटबॉलर है। एक्टिव फुटबॉलर का मतलब यह हुआ कि जो अभी खेल रहे हैं उनमें सबसे ज्यादा गोल करने वाली श्रेणी में आपके दूसरे नंबर पर आ गए हैं। तो क्रिस्टियानो रोनाल्डो जो है, जिन्होंने 103 गोल किए हैं, ये एक्टिव फुटबॉलर की श्रेणी में पहले नंबर पर हैं। सुनील छेत्री इंडिया जिन्होंने चौहत्तर गोल किए हैं, ये अब दूसरे नंबर पर हैं। अली मोखा अली मखा अली मखा मबखौत अली मबखौत जो यूएई के, उन्होंने तिहत्तर गोल किए हैं। लियोनेल मेसी जो है वो बहत्तर गोल उन्होंने किए हैं। अभी तक देखा जाए तो विश्व में सर्वाधिक गोल 109 गोल जो हैं वो अली देई ने किए हैं, जो कि ईरान से हैं। क्रिस्टियानो रोनाल्डो आपके दूसरे नंबर पर चल रहे हैं और हो सकता है कि ये अली देई का रिकॉर्ड तोड़ दें। फिर इसके बाद मोख्तर दहारी है नवासी नंबर पर, अपने सुनील छेत्री जो है वो दसवें नंबर पर पहुंच गए हैं। तो सुनील छेत्री जो है, जिन्हें कैप्टन फैंटेस्टिक के रूप में भी जाना जाता है, और इन्होंने चौहत्तर गोल अब तक टोटल किए हैं, तो ये एक्टिव फुटबॉलर की श्रेणी में दूसरे नंबर पर है। इंडिया ड्रॉप, इंडिया ने क्या किया है कि चाइना के पहले जो हमारे एथलीट होते हैं उनको एक चाइनीज कंपनी है ली निंग, उनकी किट प्रोवाइड कराई जाती थी। ली निंग जो है ये ऑफिशियल पार्टनर है हमारे एथलीट को किट प्रोवाइड करने के लिए। तो जाहिर सी बात है जहां पे वो टी शर्ट पहनेंगे उस पर ली निंग लिखा होगा। लेकिन अभी हाल ही में जब ली निंग को यहां पर स्पॉन्सर बनाया गया था, international Olympic Indian Olympic committee association ने जब उनको अपना स्पॉन्सर बनाया था, तो बहुत सारे ट्विटर पर उनके खिलाफ अभियान छिड़ गया। चाइना वाले हमारे जवानों को शहीद कर रहे हैं और आप उन्हीं की कंपनी को स्पॉन्सर कर रहे हैं, आप दुनिया भर में चाइनीज चीजों को बैन कर रहे हैं और आप खुद एक सरकारी संस्था होते हुए चाइनीज का स्पॉन्सर ले रहे हैं। तो इससे तंग आकर किरेन रिजिजू ने कहा कि भैया नहीं करेंगे, अब हमारे खिलाड़ी जो हैं बगैर ब्रांड की टी शर्ट पहन के जाएंगे। ली निंग से हमने अपना करार क्या कर दिया है, तोड़ दिया है। तो टोक्यो ओलंपिक में ली निंग का अब कोई भी टी शर्ट पहना हुआ आपको नजर नहीं आएगा। टोक्यो ओलंपिक कब से कब तक होने वाले हैं, ये आपके टोक्यो ओलंपिक 23 जुलाई से लेकर 8 अगस्त तक कंप्लीट होंगे। कौन से नंबर के ये ओलंपिक हैं, अगर आप गौर से देखें तो ये आपके बत्तीसवें नंबर पर ओलंपिक है। इस बार इसका जो मोटो रहा है वो है यूनाइटेड बाय इमोशन। इसमें अंदाजा है कि लगभग 205 राष्ट्र जो हैं वो भाग लेने वाले हैं। लगभग ग्यारह हजार इक्यानवे एथलीट यहां पर हिस्सा लेंगे। अब कोई बीमार पड़ गया तो बात अलग है। इसमें तीन सौ उनतालीस इवेंट होंगे 33 स्पोर्ट में, यानी कि इसमें 33 स्पोर्ट खेले जाएंगे जिसमें तीन सौ उनतालीस इवेंट होंगे। इसमें जो है जापान नेशनल स्टेडियम में इसे खेला जाएगा। अगला जो ओलंपिक होगा वो पेरिस में होगा 2024 में, और इसका जो ओपनिंग करेंगे वो नारुहितो जो कि आपके जापान के राजा है वो इसको अपॉइंट करेंगे। मैं आपको यहां पर स्किप कर रहा हूं ये आपका वन लाइनर आज के लिए, क्योंकि मेरा जो बैटरी है वो लो हो गया है और I think charger है नहीं मेरे पास।
तो ये वन लाइनर आप देख लेना पीडीएफ से। तो फिर आज के लिए इतना ही रखते हैं, आज मैंने वो क्वेश्चन भी नहीं डाला है। तो उम्मीद करता हूँ कि आज का current affairs आपको पसंद आया होगा। जी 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 जी, अब मैं आपको डेली सुबह छह बजे आ रहा हूँ, तो आज के लिए इतना ही कर लेंगे। हाँ, पहला ओलंपिक अठारह सौ छियानवे में आपका आयोजित हुआ था एथेंस में जी, ठीक है। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। Thank you so much, bye bye, take care. और इस current affairs को थोड़ा सा शेयर कर दीजिएगा। आज मैंने आपको बहुत बहुत ज्यादा डिटेल वाली न्यूज बताई है, तो इनको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। आओ।